हेलो फ्रेंड्स, आज हमें देखना है class twelfth NIOS class twelfth home science theory का Question Paper, जिसका कोड है 321। इसमें सबसे पहले लिखा होगा कि इस Question Paper में 30 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें सेक्शन ए 22 क्वेश्चन होंगे और सेक्शन बी चार प्लस चार, ठीक है, और 8 प्रिंटेड पेजेस होंगे, ऐसे आएगा। उसके बाद सीरियल नंबर, रोल नंबर यहाँ पर आ जाएगा लिखने के लिए, और इस Question Paper का कोड लिखा हुआ आएगा और सेट यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। Day and date of examination यहाँ लिखोगे, जैसे आप ट्यूसडे में है तो ट्यूसडे लिख दो, उसके बाद डेट लिख दो, फिर उसके बाद 1 और 2 में सिग्नेचर ऑफ इन्विजिलेटर होगा, वो जो आपके क्लास में टीचर होंगे वो करेंगे। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन है, सबसे पहले लिखा है कि आप अपना जो आपका Question Paper मिला उस पर रोल नंबर लिखो आप अपना, है ना। उसके बाद कह रहे हैं एक बार चेक कर लो, वेरीफाई कर लो कि जो यहाँ पर 30 क्वेश्चन है और 8 पेजेस हैं, है ना, अगर नहीं है तो इन्विजिलेटर से कांटेक्ट करें। उसके बाद थर्ड में कह रहे हैं कि कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क या आप रोल नंबर अपने आंसर बुक पर लिखते हो तो आप डिसक्वालीफाई हो जाओगे। उसके बाद फोर्थ में लिख रहे हैं कि write your Question Paper code, आपका जो Question Paper कोड ये था आप आंसर बुक में लिखो, और आपको आंसर बुक पर सिर्फ और सिर्फ यही कोड लिखना है और कुछ भी नहीं लिखना है। उसके बाद फिफ्थ में ए और बी पार्ट है। ए पार्ट में कह रहे हैं कि ये Question Paper हिंदी और इंग्लिश मीडियम में आया है, अगर आप चाहते हो उर्दू, पंजाबी या किसी अदर लैंग्वेज में जो यहाँ पर लिखे हुए हैं, है ना, यहाँ पर इतनी लैंग्वेजेस लिखे हैं, अगर आप चाहते हो कि इन सभी में से कोई एक लैंग्वेज में देना चाहते हो तो दे सकते हो, ठीक है, कोई इशू नहीं है, है ना। आपकी अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है कि आप जो भी अंडरस्टैंड करो आप दे दो। हाँ, कोई एरर या मिस्टेक होता है तो आपकी वजह से होगा, आप अपना समझोगे, ठीक है। इसमें बोर्ड कुछ नहीं कर सकता, ना ही वहाँ पर इन्विजिलेटर कोई हेल्प करेगा, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बोल रहे हैं। उसके बाद वही चीज़ यहाँ पर हिंदी में भी लिखा है, वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। अब हम देखते हैं इसका Question Paper. अब इस Question Paper को देखने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, ये हमारा एक तरह से Question Paper जो NIOS प्रोवाइड कर रहा था वो है, जो कि लास्ट ईयर आया हुआ था। और इस Question Paper को देखने के बाद एक Sample Solved Paper भी देखेंगे हम, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। HOMESCIENCE थ्योरी लिखा हुआ है, गृह विज्ञान सिद्धांत, ठीक है, 321 कोड है, 3 घंटे का पेपर होगा, 80 नंबर का क्वेश्चन होगा। अब उसमें सबसे पहले लिखा है कि इस Question Paper को दो सेक्शन में बनाया गया, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए जो होगा वो आपका आएगा, अ, 68 मार्क्स का, ठीक है, और सेक्शन बी जो होगा वो आएगा 12 मार्क्स का। दोनों को ऐड करके कितने का बन गया, 80 मार्क्स का, ठीक है। तो all question of section A from A, जो सेक्शन ए से जो क्वेश्चन होंगे सारे अटेम्प्ट करने हैं आपको। सेक्शन बी में दो ऑप्शन है, ऑप्शन 1 एंड ऑप्शन 2, आप कोई एक ऑप्शन कर सकते हो जो कि 12 नंबर का होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद draw neat and clean label diagram, जो लेबल डायग्राम है वो क्लियरली है ना करो, नहीं तो आप क्लियर नहीं बनाओगे समझ नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, ये लिखा हुआ है। उसके बाद सेक्शन ए स्टार्ट होता है। यहाँ पर आपको वन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, है ना। What do understand by the term posture क्या है, इस तरह से आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एक एक नंबर वाले, ठीक है। एक एक नंबर वाले आप पंद्रह शब्दों में लिख सकते हो, फिफ्टीन वर्ड्स में, कोई इशू नहीं है। उसके बाद फोर्थ भी, तो चार क्वेश्चन एक एक नंबर वाले आ गए। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है दो नंबर का, ठीक है। फोर कैरेक्टरिस्टिक लिखने हैं रिसोर्सेज के, ठीक है। उसी तरह सिक्स क्वेश्चन भी आपका दो नंबर का है। दो रीज़न देने हैं शॉर्टेज ऑफ गुड्स, सामान जो मार्केट में कम होता है उसके दो रीज़न देने हैं आपको। उसके बाद सातवां क्वेश्चन भी दो नंबर का है, ठीक है। चलो आठवां क्वेश्चन भी दो नंबर का आएगा इसी तरह, और नाइन्थ क्वेश्चन भी आपका दो नंबर का आ रहा है, ठीक है। उसके बाद दसवां क्वेश्चन भी दो नंबर आएगा। यहाँ पर ए पार्ट और बी पार्ट दो पार्ट में दे रखा, दोनों करोगे एक एक, एक नंबर का है। उसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन भी आएगा दो नंबर का। Write two differences between children living in nuclear and joint family. जो न्यूक्लियर फैमिली होती है, ज्वाइंट फैमिली होती है, उसमें डिफरेंसेस बताने दो, एक बताओगे एक नंबर, दो बताओगे दो नंबर। उसके बाद ट्वेल्थ बारहवां क्वेश्चन भी आएगा दो दो नंबर का, तो चार नंबर का बारहवां क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर what do you understand by thread count, है ना, थ्रेड काउंट क्या होता है और इस क्या इंडिकेट करता है, दो नंबर का हो गया। और दो डिफरेंसेस बताओगे ट्विल और रिवेव के बारे में, तो दो नंबर ये, तो चार नंबर का आपका बारहवां क्वेश्चन हो जाएगा। उसके बाद तेरहवां क्वेश्चन में आपको एट सजेशन देने हैं, हर एक सजेशन जो है वो आधे नंबर का होगा, ठीक है। तो चार नंबर का Question Paper, मतलब ये क्वेश्चन तेरहवां जो है वो चार नंबर का बना। उसके बाद फोर्टीन क्वेश्चन है, चौदहवां क्वेश्चन है, state any eight indicators of social and emotional development, तो आधे आधे नंबर का आठ पॉइंट होगा, तो चार नंबर का ये भी हो गया। उसी तरह फिफ्टीन है, दो आपको पेरेंटिंग स्टाइल्स बताने हैं, कोई दो, ठीक है। उसके बाद what is their impact on the personality of adolescents, तो क्या व्यक्तित्व पर इफेक्ट पड़ता है किशोरों के, तो चार नंबर का ये आपका हो गया क्वेश्चन। उसके बाद सोलहवां क्वेश्चन आएगा चार नंबर का, guide the slum dwellers to change their four personal habit to prevent environmental degradation, ठीक है। तो ये चार नंबर का ये होगा, हिंदी में भी आप पढ़ सकते हो। उसके बाद सतारहवां क्वेश्चन भी चार का आएगा, कह रहे हैं कि suggest two dietary tips each of the following disease, इसके डाइ जो भी इससे, अ, सही तरीके, जो डाइट है, खाने पीने का जो तरीका है, दो दो बताने हैं आपको, तो चार नंबर का ये भी है, ठीक है। उसके बाद अट्ठारहवां क्वेश्चन भी चार नंबर का है, कह रहे हैं convince a family to maintain a record of their income and expenditure with four reasons, चार रीजन के साथ आपको मेंटेन करना है रिकॉर्ड। तो ये टेबल से आप बता सकते हो अच्छे से, चार नंबर का ये होगा।
चार रीजन चार नंबर। उन्नीसवां क्वेश्चन है suggest a suitable lunch for a lactating mother, give reason for your selection of the menu, ठीक है, तो चार नंबर का ये भी है। उसके बाद बीसवां क्वेश्चन भी छः नंबर का आएगा आपको, guide your sister to make potato chips at home, है ना, आप पोटैटो चिप्स बनाने के लिए सिस्टर की हेल्प कीजिए, है ना, घर पर ही। और चार आपको फूड, इसमें कह रहा है mention, mention four other food you would preserve by using this method, है ना। तो चार ये बताओगे चार नंबर का, और दो टिप्स जो दोगे ना बनाने के लिए, चिप्स बनाने के लिए जो गाइड करोगे, टिप्स दोगे बहन को, उसके दो नंबर, तो छः नंबर का ये हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं। उसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन आपका छः नंबर का है, ठीक है। तो कंपेयर करना है इसको, है ना, खाना बनाने के लिए, तो तीन पार्ट है, दो दो नंबर का ही है। उसके बाद बाईसवां क्वेश्चन आप भी छः नंबर का है, वन रीज़न देने हैं, टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे यहाँ पर छः, तो हर एक रीज़न के कितने बन गए आपके एक एक नंबर, ठीक है। वन रीज़न देने हैं सभी के एक नंबर, ये हो गया आपका। तो बाईसवां क्वेश्चन ये हो गया। आगे चलते हैं हम। उसके बाद सेक्शन बी स्टार्ट होगा आपका। सेक्शन ए जो है वो सिक्सटी एट मार्क्स का था आपका, बाईस क्वेश्चन थे। उसके बाद सेक्शन बी में ऑप्शनल आएंगे, जैसा कि हमने पहले ही देखा था, ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू। देखो ऑप्शन टू यहाँ पर है, तो ऑप्शन वन में three twenty three four fifth पाँच तीन क्वेश्चन आएंगे, दो दो और चार नंबर के, ठीक है। चलो उसके बाद आपका सिक्स, इसमें ट्वेंटी सिक्स आएगा, how will you repair electrical fuse, इस तरह से क्वेश्चन आया, तो ये भी चार का, तो चार ये हो गया आपका, चार ये, और उसके बाद दो दो चार, तो बारह नंबर आपका इसका आ गया, ठीक है। अगर ऑप्शन ए का करना है, वन का करना है तो ये, नहीं तो ऑप्शन टू का करना है तो ये भी बारह नंबर क्वेश्चन आएगा, कोई twenty three, twenty four, twenty five and twenty six. ये आपका Question Paper डिजाइनिंग थी, इस तरह से Question Paper आपका आएगा। अब हम देखते हैं एक सॉल्व Sample Paper, ठीक है। तो ये आपका सॉल्व Sample Paper है, आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। सेक्शन वन का हो गया पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन और ये तीसरा क्वेश्चन, ठीक है, ये तीसरा हो गया। और चौथे का नीचे का थोड़ा सा रह गया, ये देखो ये चौथा क्वेश्चन है, उसका रीज़न यहाँ पर है, ठीक है। इसके आगे देखते हैं हम, ये रहा आपका, ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन। इस तरह से आपको लिखने हैं। सिक्स क्वेश्चन आपका, फिर ये आ गया, सिक्स क्वेश्चन का आंसर हो गया ये। फिर सेवन्थ क्वेश्चन, सेवन्थ क्वेश्चन का आंसर हो गया ये पूरा। फिर एट्थ क्वेश्चन आ गया, एट्थ क्वेश्चन का आंसर। फिर नाइन्थ क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। उसके बाद टेंथ, टेंथ का ये आंसर हो गया, ठीक है। चलो आगे करते हैं, कुछ पार्ट्स रह गए टेंथ के, ये हो गया। फिर उसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन, इस इलेवेंथ का आंसर ये चल रहा है यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद ट्वेल्थ क्वेश्चन, ट्वेल्थ का आंसर फिर ये हो गया। ठीक है, उसके बाद आपका उसके बाकी के जो आंसर थे यहाँ पर है। फिर थर्टीन क्वेश्चन आपका ये और थर्टीन का आंसर आपका ये रहा। ठीक है, उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आपका आ गया ये। उसके बाद थोड़ा आंसर यहाँ रह गया था लिमिटेशन वाला, वो हो गया। उसके बाद फोर्टीन क्वेश्चन डेवलपमेंट उसका, फिर उसके मेटाफर्स जो यूज हुए थे वो। उसके बाद फिफ्टीन क्वेश्चन, फिफ्टीन का आंसर यहाँ से देख लीजिए आप। आगे चलते हैं हम। उसके बाद आपका फिफ्टीन का आंसर यहाँ पर कंप्लीट हुआ। उसके बाद सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर ये रहा। ठीक है, छः नंबर क्वेश्चन था, बारह पॉइंट्स इसलिए लिखी हमने। उसके बाद सेवनटीन क्वेश्चन, सेवनटीन का आंसर ये हो गया, ये कंप्लीट। उसके बाद एटीन क्वेश्चन, एटीन क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, आगे चलते हैं हम। एटीन का आंसर यहाँ कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद नाइनटीन का आंसर ये रहा, ये आंसर। उसके बाद ट्वेंटी का क्वेश्चन, ट्वेंटी का आंसर, फिर जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के छः पॉइंट, ठीक है, रेयॉन के बारे में जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स रेयॉन क्या क्या है वो सब लिखा हमने यहाँ पर। ठीक है, ये थोड़ा सा लेंदी, आप इसे शॉर्ट भी लिख सकते हो। बाकी इस, ये इसका जो पीडीएफ है आप डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाके देख सकते हो। ठीक है, इक्कीसवां ये हो गया आपका और ये इक्कीसवां ख़त्म। फिर उसके बाद आ गया सेक्शन बी का ऑप्शन ए, ठीक है, ये कंप्लीट। फिर सेक्शन बी का ऑप्शन नंबर बी आपका ये आंसर बाईसवां का, फिर तेईसवां क्वेश्चन ये, फिर यहाँ पर तेईसवां का आंसर, फिर चौबीसवां, फिर उसके बाद पच्चीसवां। इस तरह से आपका ये Question Paper इस तरह से आपको लिखना है। ठीक है, अच्छा इसकी जो पीडीएफ है आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Question Paper में।